दोस्तों, आप सभी का हमारी YouTube channel Vinay study can में स्वागत है। दोस्तों, यदि आप ACF ranger की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, CG Vyapam, CGPSC के लिए भी यह वीडियो महत्वपूर्ण होगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो हम देखेंगे फिजिक्स, भौतिक विज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न। टॉपिक रहेगा PHYSICAL QUANTITIES AND MEASUREMENTS। दोस्तों, यहाँ से एक से दो प्रश्न प्रत्येक एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो परीक्षा की दृष्टि से यह टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है और यह पार्ट टू है। इससे पहले हमने पार्ट वन अपलोड किया हुआ है, उसे आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर उसे देख सकते हैं या आई बटन में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। दोस्तों, आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, साथ ही साथ ये हमारा Telegram चैनल है। Telegram में जा कर के आप VINAY STUDY CAN लिखेंगे, हमारा चैनल आपको दिखेगा, वहाँ जाकर ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर ये लिंक हमारे चैनल का है, यहाँ पर भी जाकर के आप ज्वाइन कर सकते हैं। पहला प्रश्न दोस्तों, पारसेक इकाई है समय की, दूरी की, प्रकाश की, चमक की, चुंबकीय बल की। तो दोस्तों, पारसेक जो होता है वो होता है दूरी, दूरी की इकाई। उसके बाद दिया है पारसेक मात्रक है, यहाँ पर इकाई पूछा गया है और यहाँ पर मात्रक पूछा गया है। ऑप्शन देख लेते हैं, समय का, दूरी का, ऊर्जा का और तापक्रम का। तो दोस्तों, पारसेक का मात्रक जो है दूरी का है, तो ऑप्शन बी सही होगा। तीसरा प्रश्न दोस्तों, एक नैनोमीटर होता है दस की घात ऋण सात सेंटीमीटर, दस की घात ऋण छः सेंटीमीटर, दस के घात ऋण आठ सेंटीमीटर और दस की घात ऋण नौ सेंटीमीटर। तो दोस्तों, एक नैनोमीटर जो होता है वो दस की घात ऋण सात सेंटीमीटर होता है, तो ऑप्शन ए सही होगा। अगला प्रश्न दोस्तों, चौथा प्रश्न, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित की इकाई है तीव्रता की, ऊर्जा की, उम्र की और दूरी की। तो दोस्तों, प्रकाश वर्ष जो है दूरी की इकाई है, तो ऑप्शन डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, पांचवा प्रश्न, प्रकाश वर्ष होता है वह वर्ष जिसमें कार्यभार हल्का रहा हो, वह वर्ष जिसमें सूर्य का प्रकाश अधिकतम रहा हो, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी, सूर्य तथा पृथ्वी के बीच की औसत दूरी। तो दोस्तों, प्रकाश वर्ष होता है प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी, ऑप्शन सी सही होगा। छठवां प्रश्न दोस्तों, प्रकाश वर्ष इकाई है समय की, दूरी की, आयु की और प्रकाश की तीव्रता की। तो दोस्तों, प्रकाश वर्ष दूरी की इकाई होती है, तो ऑप्शन बी सही होगा। सातवां प्रश्न, एक पारसेक तारों संबंधी दूरियाँ मापने का मात्रक बराबर है, जिसमें दिया है तीन दशमलव दो पाँच प्रकाश वर्ष, चार दशमलव दो पाँच प्रकाश वर्ष, चार दशमलव पाँच शून्य प्रकाश वर्ष और तीन दशमलव शून्य प्रकाश वर्ष। तो दोस्तों, एक पारसेक तारों संबंधी दूरियाँ मापने का मात्रक तीन दशमलव दो पाँच प्रकाश वर्ष के बराबर होता है, तो ऑप्शन ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, आठवां प्रश्न, फर्मी वह मात्रक है जो व्यक्त करती है। ऑप्शन दिया है, देखिएगा, संवेग है, ऊर्जा, आवेग और लंबाई। तो दोस्तों फर्मी जो है लंबाई की मात्रक है, तो ऑप्शन डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रकाश वर्ष है वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है, वह वर्ष जिसमें फरवरी उनतीस दिनों की होती है, वह समय जो सूर्य की किरणें पृथ्वी तक पहुंचने में लेती है, वह समय जिसमें अंतरिक्ष यान पृथ्वी से चंद्रमा तक पहुंचने में लेता है। तो दोस्तों प्रकाश वर्ष जो है वह दूरी जो प्रकाश एक वर्ष में तय करता है, तो ऑप्शन ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं दसवां प्रश्न की ओर। प्रकाश वर्ष मात्रक इकाई है, यहाँ पर पूछा गया है समय का, प्रकाश की तीव्रता का, दूरी का और प्रकाश के वेग का। दोस्तों प्रकाश वर्ष का मात्रक जो है वो है दूरी का। प्रकाश वर्ष इकाई है दूरी की, समय की, प्रकाश की तीव्रता की, प्रकाश की गति की तुलना में गति की। तो दोस्तों प्रकाश वर्ष जो है इकाई है दूरी की, तो हमेशा याद रखिएगा प्रकाश वर्ष जो है दूरी की इकाई है। बारहवां प्रश्न, प्रकाश वर्ष होता है पृथ्वी और सूर्य के बीच में औसत दूरी, एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की जाने वाली दूरी, पृथ्वी और चंद्रमा के बीच की दूरी, सूर्य और किसी ग्रह के बीच की दूरी। तो दोस्तों बार बार क्वेश्चन जो है घुमा घुमा कर पूछा जा रहा है और इसका जो सही उत्तर है एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की जाने वाली दूरी, ऑप्शन भी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, समय इकाई निम्नलिखित में से कौन सी नहीं है? दिन, वर्ष, प्रकाश वर्ष और घंटा। तो दोस्तों दिन होता है समय की इकाई, वर्ष भी होता है और घंटा भी होता है। यहाँ पर सी जो ऑप्शन है प्रकाश वर्ष दिया है वो नहीं होता। उसके बाद भूकंप की तीव्रता का मापन किया जाता है केल्विन पैमाने पर, रिएक्टर पैमाने पर, डेसिबल में और पास्कल में। तो दोस्तों भूकंप की तीव्रता रिएक्टर पैमाने पर नापी जाती है, तो ऑप्शन भी सही होगा। पंद्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी राशि रिएक्टर पैमाने पर मापी जाती है? जनसंख्या वृद्धि बिल्कुल गलत है। हिमनद की चाल ये भी नहीं है। भूकंप की तीव्रता, जी भूकंप की तीव्रता मापी जाती है पृथ्वी के अंदर का तापमान, ये भी नहीं है, ऑप्शन सी सही होगा। सोलहवां प्रश्न, यांत्रिकी ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है? पूछा गया है वाट, जूल, न्यूटन सेकंड और न्यूटन जूल सेकंड दिया है, ठीक है, चार ऑप्शन दिया है। तो इसमें जो है यांत्रिकी ऊर्जा की जो एसआई इकाई होती है वो होती है जूल। आगे बढ़ते हैं, जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल संबंध है। आपको बताना है दबाव, मात्रा, घनत्व और शुद्धता। तो दोस्तों जूल ऊर्जा से उसी तरह संबंधित है जैसे पास्कल संबंधित है दबाव से, तो ऑप्शन ए सही होगा। उसके बाद दिया है प्रकाश की गति, जिसमें तीन गुणित दस की घात ग्यारह सेंटीमीटर मीटर सेकंड दिया है, मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। उसके बाद नौ गुणित दस की घात दो मीटर सेकंड और तीन गुणी दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड और दो गुणी दस की घात चार मीटर प्रति सेकंड। तो दोस्तों प्रकाश की गति जो होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर प्रति सेकंड, ठीक है, ये होती है, तो ऑप्शन सी सही होगा। आगे बढ़ते हैं। चंद्रमा की सतह से एक चट्टान को पृथ्वी पर लाया जाता है तब इसका भार तथा द्रव्यमान दोनों बदल जाएंगे, इसका द्रव्यमान बदल जाएगा, इसके भार तथा द्रव्यमान दोनों अपरिवर्तित रहेंगे, इसके भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं। तो दोस्तों जब हम चंद्रमा से किसी एक चट्टान को लाते हैं तो उसका भार तो बदलेगा, भार बदल जाएगा, लेकिन द्रव्यमान क्या रहेगी, वही रहेगी, तो ऑप्शन डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं बीसवां प्रश्न की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? नॉटिकल मील नौ संचालन में प्रयुक्त दूरी की इकाई, नॉट जहाज के चाल की माप, ओमस्ट्रॉम प्रकाश के तरंगदैर्ध्य की इकाई और प्रकाश वर्ष समय मापन की इकाई। तो दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वो है प्रकाश वर्ष समय मापन की इकाई, ये जो है गलत है, तो ऑप्शन डी, ठीक है।